जे facto मिसिदी सबको पास्थ जोनी फर्नांडेस और आजका टोपिक बोद बोद इंडरेस्टिंग टोपिक है और सबके लिए ये टोपिक लागो हो जाएगा क्योंकि आजका जो हम दुनिया में जो रहते हम इतना पाप की दुनिया है बहुत बहुत दुनिया में जो चीजों हैं हमें खीशने को कोशिश करती है पाप में जाने को आप बोलो ड्रग्स या आलकोहॉल या लड़की लोग या मुंडे लोग लड़की के लिए मुंडे लोग तो आज का टोपिक से मुझे उमीद है कि हम कुछ बड़ा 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 लेसन बड़ा कुछ सिखेंगे यह है उत्पती का 49 चैप्टर 6 से लेके 12 तक और यह जो युसूफ नाम का जो यांग बंदा था यह सबर्दस बंदा था इतना खुदा का प्यार करने वाला था बोड़ लोग बोलते हैं कि वो खुदा का प्यार करने वाले हैं होते हैं या मैं प्यार करता हूँ खुदा से मैं इतना प्यार करता हूँ लेकिन जब एक्शन में कुछ करने का होता है तो उस टाइम हम गीर जाते हैं लेकिन ये बंदा खुदा का प्यार करने वाला था और इस बंदे ने इस युसुफ खुदा का जो एक दास जैसा था वो यंग उसने मना किया, इतना मौका मिला उसको, क्या करने को मिला था मौका, एक खुबसूरे लड़की के साथ सेक्स करने को मौका मिला था, वो अकेला था, कोई नहीं था उदर, और उसके आथ में अधिकार था, पावर था उसके आथ में पावर था, अधिकार था, लेकिन इसने गल बारी होके खुदा से help मांगेंगे, खुदा हमें भी साफ रखो, पाप की बिना रखो, without scene, without पाप, hallelujah, उत्पति का 49 चेप्टर 6 से लेके 12 तक, इसलिए पोटिफर ने घर की हर चीज की जिमेदारी युसुफ को दी, पोटिफर किसी चीज की चिंता नहीं करता था, वहां जो बोजन करता था, एक मत्र उसकी उसे चिंता थी, जो पोटिफर था, यह बड़ा, बड़ा, एम्पलोयर जैसा था, या माएस्तरो था, या बड़ा बिजनसमेन था, या उसका इलाका बहुत बड़ा था, और युसुफ उसकी घर में काम कर रहा था, और, पोटिफर जो होता बिस्तरी की घाओं में बड़ा उसका एक हिसा होता है, तो इधर लिखा है कि युसुफ बहुत सुन्दर और सुरक्षा था, कुछ समय बाद युसुफ के मालिक की पतनी, युसुफ से प्रेम करने लगी, अभी तोड़ा सा प्रोबलम आ रहा है, एक दिन उसने कहा, मेरे सा सो, तो स्टार्ट किया हो इसने, उसको तंग करने को आओ मेरे साथ सो, हो सकता है, उसने पतले कपड़े डाले, पता नहीं मेक अप जादा किया, क्योंकि लड़किया लोग इससा करते है, कभी-कभी इससा होता है, दुनिया में, अफकोस लड़के लोग भी करते हैं, इंग का दुनिया है कुछ नहीं भात नहीं है आठ किन्तु युसुफ ने मना कर दिया हाल रहा तो फर्स टाइम जब पहली बार जब उसने बोला आओ मेरे साथ सो जा तो उसने मना कर दिया उसने कहा मेरा मालिक घर की अपनी हर चीज़ के लिए मुझे मुझे पर विश्वास करता है उसने यहां की हर एक चीज़ को जिमिदारी मुझे दी है मेरे मालिक ने अपने घर में मुझे लगबग अपने अपने भराबर मान दिया है इतना रिस्पेक्ट आ युसुफ का कि उसकी लेवल तक उसका रिस्पेक्ट आ उसके घर में किन्तु मुझे उसकी पत्नी के साथ नहीं सोना चाहिए ये बंदा इतना उशार था पाप को लेके या इतना इतना पुवित्र था पाप लाइफ में बिलकुल नहीं चाहिए था उसको इतना इसने सबर किया था इतना इसकी इसका लाइफ का जो हालात बनी थी इतना बिगडी हुई थी और उसको आसानी से वो बोह सकता था कि खुदा किधर है, मुझे इतना जहल में डाला गया, मुझे भेज दिया है गुलाम-जैसा यह उता है, वो तो खुदा पर आसानी से जोश लगा के बोह सकता था कि आभी चलो, छोड़ दो खुदा को, मैं मेरा लाइब जिएूँँगा, न किन्तो मुझे उसकी पत्नी के साथ नहीं सोना चाहिए, हाललुया, यहां अनूचित है, यहां परमेश्वर के विरोध पाप है, हाललुया, वहां स्त्री हर दिन युसुफ से बात करती थी, किन्तो युसुफ ने उसके साथ सोने से मना कर दिया था, तो हर दिन, देखो भई, और जो भी देख रहे हैं से लोग भी, हर दिन ये पत्नी युसुफ के पीछे पढ़ी थी, आओ मेरे साथ सो जाओ, आओ मेरे साथ सो जाओ, लेकिन हर दिन युसुफ ने मना किया, पता नहीं कितने दिन ऐसा किया, उसने हो सकता है, साथ दिन हो सकता तो एक मैना हो सकता है मैना के उपर, लेकिन हर टाइम इसने मना किया, मना किया, मना किया. और फिर देखते हम, उसके मालिक की पतनी ने उसका अगर का पकड़ा, थोड़ा सा आ कि जा ह। वहां स्त्री हर दिन युसुफ से बात करती थी किन्तु युसुफ ने उसके साथ सोने से मना कर दिया एक दिन युसुफ अपना काम करने घर में गया उस समय वहां घर में अकेला योगती था वो अकेला था, उसके मालिक की पत्नी ने उसका अगर का पकड़ा लिया और उससे कहा, आओ आओ और मेरे साथ सो जाओ, किंतु युसुफ घर से बाहर भाग गया और उसने अपना अगर का उसके हाथ में छोड़ दिया, ढर लगा उसको, ये लड़की से ढर ढर लगा और उसक आज हम और मैं ये कर सकेंगे अगर कोई भी ऐसा हमें मौका देने को आएगी या आएगा अकेला था वो और वो लड़की ये पत्नी पोटिफर की उस पर इतना एक कर रही थी प्रेशर कर रही थी आओ मेरे साथ सेक्स करो तो कितने लोग हमारे ये सुन रहे हैं आज मना मना करने को आप राजी है तो इसका मतलब आप खुदा में बहुत बढ़ गया है आप मेचूर बंदा है या मेचूर सिस्टर है या कुड़ी है तो आज का जो लेसन है हमारे लिए ये सिखाय गया है कि पाप को मना करो सेक्स को मना करो सेक्स जो होता है सिर्फ शादी के महर म होना मंगता है शादी से पहले नहीं और शादी में भी सिर्फ हाजमन और वाइफ के साथ होता है अगर शादी में भी होके हम आउर किसी के साथ सेक्स करेंगे तो ये बड़ा पाप है तो आज का दिन ये बहुत सीरियस टॉपिक है सेक्स मत करो शादी से पहले और शादी में बी करने का है तो फिर सिर्फ आपके पत्निया पत्नी से क्योंकि ये खुदा का वचन है हाललुया और भी टॉपिक्स आ रहे हैं सेक्स को लेके तो रेडियो हो जाओ सब की सब सफाई हो जाएगी हाललुया गॉड ब्लेस यू अच्छी तरह के से खुदा की वचन को लेके गॉड ब्लेस यू अमें